नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu ATP में हार्दिक स्वागत करता हूं। और सबसे पहले आप सभी को ईद की हार्दिक शुभकामनाएं। हो सकता है ईद के दिन वीडियो आए या फिर पहले आ जाए, और भगवान आप सभी की जो मनोरथ है, इच्छा है आपकी पूरी करे। तो वही मैं कहना चाहता हूं कि आज जो ईद के शुभ अवसर पर, चाहे तो ईद आज हो चाहे एक दिन पहले हो, ये जो story hamid ka chimta सबसे अच्छा बैठता है, यानी कि सबसे अच्छी story है ईद के शुभ अवसर पर, क्योंकि यहाँ पर एक दादा मतलब एक दादी और उसके पोते की बहुत ही अच्छी, अ, दोनों के बीच के जो प्यार है उसके बारे में बताया गया है, दोनों के रिलेशन के बारे में बताया गया है। और ये मुंशी प्रेमचंद जी आप सभी जानते हैं, अ, उनके जो idgah उसमें का ये story है hamid ka chimta, बहुत ही अच्छी story है। बचपन से मैंने इसे, अ, स्कूल में भी पढ़ा हुआ है और ऐसे भी मुझे story पता है। आप सभी को हो सकता है पता हो story, story आप सभी को पता है, लेकिन यहाँ पे हम दोनों काम करेंगे, story तो जानेंगे ही, इसके अलावा english to english to hindi translation भी करेंगे। उससे होगा कि आपको बहुत सारी मीनिंग भी पता चलने वाली है आपकी story से संबंधित। तो यहाँ पे चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कर दीजिए वीडियो को लाइक। टाइटल आप सभी को पता है, hamid ka chimta, चिमटा रोटी पलटाते हैं जिससे वो है, और हामिद उस बच्चे का नाम होता है। तो स्टार्ट करते हैं। इन ए स्मॉल विलेज, एक छोटे से गांव में, इन यानी में, यानी एक स्मॉल विलेज यानी छोटे से गांव में, हामिद लिव्ड, हामिद रहता था, with a small sweet child. अब इसका मतलब ये विथ यहाँ पे नहीं आएगा, अ स्मॉल स्वीट चाइल्ड मतलब एक स्मॉल यानी छोटा सा, स्वीट चाइल्ड यानी प्यारा बच्चा, एक छोटा सा प्यारा बच्चा हामिद एक गांव में रहता था। With his old grandmother, with his यानी साथ में, किसके साथ, विथ यानी साथ, हिज यानी अपने, ओल्ड ग्रैंड मदर, ग्रैंड मदर यानी दादी, बूढ़ी दादी, ओल्ड यानी पुराना भी होता है, ओल्ड यानी बूढ़ी या फिर बूढ़ा को भी ओल्ड कहा जाता है। तो हिज ओल्ड ग्रैंड मदर अपनी बूढ़ी दादी के साथ रहता था। फिर देखिए क्या हुआ, वंस अपॉन अ टाइम, अब ये तो आप सभी story में जानती हैं कि एक बार की बात है या एक समय की बात है, Eid was about to come यानी ईद आने को था, अबाउट टू कम यानी ईद आने ही वाली थी या आने को था। And so a fair was held, and so और इसलिए अ फेयर, अ फेयर यानी होता है मेला, फेयर यानी होता है मेला, वॉज हेल्ड, हेल्ड यानी लगा था, in the nearby village, nearby यानी पास के, विलेज यानी गांव, यानी कि मेला ईद आने वाली थी इसलिए पास के गांव में क्या लगी हुई थी, एक मेला लगा हुआ था। Sunday was the day, Sunday was the day मतलब रविवार का दिन था। All the children of the village, सभी बच्चे, ऑल द चिल्ड्रन, चिल्ड्रन यानी बच्चे, सभी बच्चे ऑफ द विलेज यानी गांव के, गांव के सभी बच्चे, वर गेटिंग रेडी, वर यानी थे, गेटिंग रेडी, गेटिंग रेडी यानी होता है तैयार हो रहे थे, टू सी द खुशी खुशी मेला, टू दी, टू सी द, सी द यानी देखने के लिए, खुशी खुशी मेला। अब ये खुशी खुशी मेरे ख्याल से ये जो, जो story यहाँ से उठाया हूँ तो इसका मतलब हैप्पीली होगा, ये हिंदी में ही खुशी खुशी लिख दिया है, उर्दू में ही मतलब, तो यहाँ पे होगा सी द हैप्पीली मेला यानी खुशी खुशी मेला देखने के लिए तैयार हो रहे थे।
And the fair goes with their parents, और मेला देखने के लिए अपने परिवार वाले के साथ, देयर पेरेंट्स, देयर यानी उनके पेरेंट्स यानी माता पिता को हम पेरेंट्स कहते हैं, या फिर जो उसे पालने वाले होते हैं पालक, चाहे माता पिता हो चाहे चाचा चाची कोई भी हो जो उसे पेरेंट्स के साथ, तो अपने परिवार वाले के साथ, अपने माता पिता के साथ वो क्या कर रहे थे, मेला देखने के लिए जा रहे थे या फिर जाने वाले थे, जाने वाले थे। Little Hamid also wanted to see the fair. Little Hamid, छोटा सा जो हामिद था, ऑल्सो यानी वो भी, वांटेड, वांट यानी चाहना, ईडी यानी पास्ट टेंस, वांटेड चाहता था, टू सी देखने के लिए, द फेयर मेला देखने के लिए वो भी चाहता था कि मैं भी मेला देखूं। ही टोल्ड हिज ग्रैंड मदर, उसने कहा, यहाँ पे देखिए टेल का पास्ट टेंस होता है टोल्ड, टेल यानी कहना, टोल्ड यानी कहा। उसने क्या किया, अपनी दादी से कहा, क्या कहा, हिज ग्रैंड मदर अपनी दादी से कहा, ग्रैंड माँ, तो ग्रैंड मदर को ग्रैंड माँ शॉर्ट में ऐसे बोलते हैं कि दादी, I will go to see the fair, मैं मेला देखने जाऊंगा। विल गागी के फ्यूचर टेंस की बात है इसलिए आई विल का यूज हुआ है। आई विल गो, मैं जाऊंगा, टू सी द फेयर मेला देखने के लिए, विथ माई फ्रेंड्स, विथ यानी साथ, माय फ्रेंड यानी मेरे दोस्तों, फ्रेंड्स बहुत सारे दोस्त है इसलिए अपने दोस्तों के साथ मैं मेला देखने जाऊंगा। ठीक है, उसका क्या बोल रहे हैं देखिए, द पुअर ग्रैंड मदर, पुअर यानी गरीब, गरीब दादी माँ, had no money, had no money यानी उसके पास, हैव या हैड का यूज मैंने आपको बताया था, किसी के पास कुछ होता है तो हैव लगाते हैं, पास्ट टेंस में हैड लगाते हैं। Grand माँ हैड नो मनी, ग्रैंड माँ के पास पैसे नहीं थे, मनी यानी होता है रुपया पैसे, हैड यानी उसके पास, तो उसके पास पैसे नहीं थे। So she tried to convince, convince मतलब होता है मनाना, है ना, उसे क्या करने का, उसे मनाने की कोशिश करते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं, किसे, हामिद को, कि पैसा नहीं है मेरे पास। बट आफ्टर हामिद इंसिस्टेंट, इंसिस्टेंट मतलब होता है, है ना, इंसिस्टेंट मतलब होता है उनका क्या होता है, जिद, जबरदस्ती जो करते हैं तो उसे हम इंसिस्टेंस कहते हैं। तो बट आफ्टर हामिद इंसिस्टेंस, लेकिन हामिद के, कॉमा लगा देखिए अपोस्ट्रोफी, यानी हामिद के जो जिद था, तो क्या हुआ, हामिद क्या करने लगा, बहुत ज्यादा जिद करने लगा। Her grandmother kept the last one rupees, और उसकी, हर यानी उसकी ग्रैंड मदर, उसकी दादी, केप्ट यानी रखी हुई थी, द लास्ट वन रुपीज यानी अंतिम एक रुपए, यानी उसके पास केवल आखिरी एक रुपया बचा था, विथ हर यानी अपने पास जो रखी हुई थी, and gave it to Hamid और दिया, गिव यानी देना और गिव का सेकंड फॉर्म होता है गेव, गिव गेव गिवन। तो पास्ट टेंस का यूज करते हैं जब स्टोरी पास्ट टेंस में होती है तो हम गिव के जगह गेव का यूज करते हैं। एंड गेव और दिया, इट टू हामिद, इट यानी इसे, यानी जो एक रुपया था उसे किसे दिया, टू हामिद, तो जिसे देते हैं, जहां जाते हैं, जो चीज करने वाले रहते हैं तो वहां पे हम टू का यूज करते हैं। टू हामिद, हामिद को दिया, टू दिल्ली, दिल्ली गए, टू स्कूल, स्कूल गए, तो वहां पे टू का यूज करते हैं हम, ठीक है। तो विथ हर, अब ये समझ आ गया आपको। सेइंग और कहा, क्या कहा, सन बेटा, कीप दिस मनी, इस पैसे को रखो, कीप यानी रखना, दिस मनी इस पैसे को रखो, बिग, बिग यानी होता है वही इस, इस बड़े पे, उनके लिए बहुत बड़ा पैसा है समझ लो। And spend it well, spend यानी होता है खर्चा करना, और खर्चा करो, इट वेल, वेल यानी होता है अच्छा, यानी इसे अच्छी तरह से खर्च करना। और क्या बोल रही है देखिए, humbling snoop not to spend. अब ये हम्बलिंग स्नूप क्या होता है, नया चीज आपको जानने को मिला। इसका मतलब होता है अनाप शनाप, जिसे हम कहते हैं ना फालतू खर्च, अनाप शनाप खर्च, उसे हम्बलिंग स्नूप कहते हैं। Humbling snoop not to spend यानी अनाप शनाप खर्च मत करना, नहीं करना। When you feel hungry, when यानी जब, यू फील तुम महसूस करो, हंग्री यानी भूख, जब तुम्हें भूख लगे या तुम्हें जब भूख महसूस हो, स्पेंड सम मनी खर्च करना कुछ पैसे, सम मनी यानी कुछ पैसों को, ऑन फूड, ऑन यानी पर, फूड यानी भोजन, खाना, खाने पर खर्च करना, एंड बाय और खरीदना, अ टॉय यानी एक खिलौना खरीद लेना, फॉर योर सेल्फ, फॉर यानी के लिए, योर सेल्फ यानी खुद के लिए, खुद के लिए खिलौ-, खिलौना खरीद लेना, from the rest of the money, from यानी से, द रेस्ट ऑफ, रेस्ट यानी बचे हुए, ऑफ द मनी यानी बचे हुए पैसे से खिलौना भी खरीद लेना। आप देखिए एक रुपए दे रही है, उसकी माँ बोल रही है फालतू खर्च मत करना, खा लेना कुछ। और थोड़े जो पहले एक रुपए की बहुत वैल्यू होती थी, अभी आपको लग रहा होगा एक रुपए में क्या बचेगा, बहुत लोग हंस भी रहे होंगे, लेकिन आपको बता दूं story बहुत पुरानी story है, बहुत पुरानी। तो हमारे ज़माने में एक रुपए की बहुत वैल्यू होती थी, तो सोचिए उससे भी पहले की story है। तो उस समय एक रुपया बहुत कम नहीं होता था, लेकिन इतना होता था कि नाश्ता और कुछ खिलौने, छोटे मोटे खिलौने तो ले ही सके। तो इस प्रकार से दादी माँ बोलती है। उसके बाद देखिए, Hamid was not happy with getting the permission of the fair. लेकिन जो हामिद था वो क्या हुआ, नॉट हैप्पी, मतलब वो क्या था, खुश नहीं था। और क्यों खुश नहीं था वो, मतलब खुशी का ठिकाना नहीं था। नॉट हैप्पी यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, यानी वो बहुत ज्यादा क्या था, खुश था, खुशी का ठिकाना नहीं था। तो english में गलत प्रिंट हो गया, वाज नॉट हैप्पी या नहीं होगा कि उसका क्या हो गया, Hamid was happy with getting the permission. वो हामिद बहुत ज्यादा खुश हुआ क्योंकि उसे क्या मिल गया था, परमिशन यानी होता अनुमति मिल जाना, ठीक है बेटा जाओ, तो खुश होगा ना, नॉट गलती से छप गया होगा। ऑफ द फेयर, मेला जाने में बहुत खुश हुआ। एंड मनी, और पैसा, जो उसे पैसा मिला था और मेला जाने की अनुमति मिली थी, दोनों से बहुत ज्यादा खुश हुआ। He also went to see the Khushi Mela. He also went, वह भी, ऑल्सो यानी वह भी, वेंट यानी गया, देखिए गो यानी हो, जाना होता है, और सेकंड फॉर्म वेंट, देखिए गो वेंट गॉन, तीन फॉर्म होता है। वेंट का यूज इसलिए करें जैसे मैंने आपको बताया, सेकंड फॉर्म का यूज होता है पास्ट टेंस की story में। He also went to see the mela, खुशी मेला यानी खुशी खुशी, वह भी मेला देखने गया खुशी खुशी, वह भी खुशी खुशी क्या हुआ, मेला देखने गया।
विथ हिज फ्रेंड, अब आप समझ गए विथ हिज फ्रेंड का मतलब अपने दोस्तों के साथ। और रीचिंग द फेयर, और रीचिंग द फेयर यानी मेला पहुंचकर, है ना, मेला पहुंचकर क्या हुआ, all the children were having, all all the children यानी सभी बच्चे, वर यानी थे, having a lot of fun, having यानी मजे ले रहे थे, लॉट ऑफ फन यानी बहुत ज़्यादा क्या कर रहे थे, मजे ले रहे थे। फन यानी होता है मस्ती करना, मजे लेना, लॉट ऑफ यानी बहुत सारे, हैविंग यानी ले रहे थे, वो बहुत ही मौज मस्ती कर रहे थे, मजे ले रहे थे। उसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है, देयर वॉज थिंग्स, वहां पे बहुत, there was things, sorry there were, there were यानी वहां थे, थिंग्स यानी वस्तुएं, सामान जिसे कहते हैं, टू ईट यानी खाने की वस्तुएं थी, एंड ड्रिंक और पीने की, यानी वहां खाने पीने की बहुत सारी वस्तुएं थी, थिंग्स यानी वस्तुएं जिसे हम सामान कहते हैं। And there were toy shop, और देयर वर यानी वहां थे, देयर यानी वहां, वर यानी थे, टॉय शॉप, टॉय यानी होता है खिलौना, शॉप्स यानी दुकानें, यानी वहां खिलौने के बहुत सारे दुकानें भी थी। ऑल द चिल्ड्रन वर, सभी बच्चे, वर यानी थे, सभी बच्चे क्या थे, वर थे, क्या थे, ईटिंग समथिंग यानी खा रहे थे, वर ईटिंग यानी सभी बच्चे खा रहे थे, समथिंग यानी कुछ ना कुछ खा रहे थे, एंड बाइंग टॉयस और खरीद रहे थे खिलौने, यानी सभी बच्चे कुछ ना कुछ खा रहे थे और खिलौने खरीद रहे थे। हामिद्स माइंड, अब हामिद के, तो देखिए अपॉस्ट्रोफी कॉमा लगाया, यानी हामिद का माइंड यानी हामिद का मन भी, माइंड यानी दिमाग भी होता है, मन भी होता है। Hamid mind was also doing a lot, Hamid का भी मन किया कि मैं भी ऐसे बहुत कुछ कर पाता, उसका भी मन किया, एक रुपया था उसके पास, लेकिन उसका भी बहुत मन कर रहा था कि मैं भी कुछ कर पाता। बट हामिद, लेकिन Hamid, he had only one rupees, लेकिन उसके पास क्या था, ओनली केवल वन रुपीस, केवल एक रुपया था, उसका बहुत मन था। And he was missing his grandmother son, और वो क्या कर रहा था, मिसिंग यानी क्या कर रहा था, वो अपनी दादी माँ को बहुत ज्यादा मिस कर रहा था, ठीक है। उसके बाद देखिए स्पेंडिंग इट वेरी थॉटफुली, और उसकी दादी ने क्या कहा था, spending it very thoughtfully, thoughtfully यानी सोच विचार करके, स्पेंडिंग यानी खर्च करना, वेरी थॉटफुली यानी बहुत सोच समझकर क्या करना। दादी की सीख उसे याद आ रही थी कि दादी ने कहा था बहुत सोच समझकर इसे खर्च करना। दैट्स वाई, दैट्स वाई यानी इसलिए, that's why Hamid had saved his one rupees, इसलिए हामिद ने क्या किया, अपने जो क्या सेव्ड यानी, सेव्ड यानी बचाया, हिज वन रुपीज अपने एक रुपए को, टिल नाउ, टिल नाउ यानी अब तक, टिल यानी नाउ यानी अब, टिल यानी अब तक अपने एक रुपए को उसने क्या किया था, बचा के रखा था, क्योंकि उसकी मां ने कहा था फालतू खर्च मत करना। While walking in the fair, while यानी उस समय, वाइल यानी उस समय, वॉकिंग इन द फेयर आ, मेले में घूमते हुए Hamid saw a pot shop, हामिद ने देखा, हामिद सॉ, तो सी का सेकंड फॉर्म बस पास्ट टेंस में बताया ना, सेकंड फॉर्म लगता है। हामिद सॉ, हामिद ने देखा, अब पॉट शॉप, पॉट यानी होता है बर्तन, शॉप यानी दुकान, एक बर्तन की दुकान देखा। Hamid walk toward the, Hamid walk, Hamid चला, टूवर्ड, टूवर्ड यानी होता है की ओर, यानी किसी की ओर जाते हैं उसको बोलते हैं टूवर्ड। जैसे toward the tree, toward the jungle, toward the city, यानी जंगल की ओर, जंगल, पेड़ की ओर, शहर की ओर, तो वह टूवर्ड का यूज होता है। तो हामिद वॉक टूवर्ड, हामिद की ओर चलता गया, किसकी ओर, दैट यानी कि उसकी ओर चलता गया, दुकान की ओर। After looking at the entire shop, after looking यानी देखने के बाद, क्या देखने के बाद, at the entire shop, entire यानी होता है पूरा, पूरा का पूरा जो दुकान को उसको देखा, चारों तरफ देखा, मतलब कुछ काम की चीज तो नहीं है। He picked up an iron tong, he picked up उसने उठाया, पिकअप यानी होता है उठाया, पिक्ड पास्ट टेंस, उसने क्या किया, उठाया, क्या उठाया, एन आयरन टंग, एन यानी होता है एक, ए यानी भी एक, एन यानी भी एक, क्योंकि आई से स्टार्ट हुआ है इसलिए हम एन का यूज किया। आर्टिकल वीडियो मेरे देख लेंगे, vishnu atp आर्टिकल्स आप मारेंगे सर्च यूट्यूब में आपको मिल जाएगा, वहां पे पूरा वीडियो बनाया हूं कि ए का यूज कहाँ होता है, एन का, द का। एन आयरन टोंग, टोंग यानी होता है चिमटा, उसने क्या किया, एक लोहे का चिमटा, आयरन यानी होता है लोहे का, एक लोहे की चिमटी उसने क्या कर लिया, उठा लिया। एंड आस्क्ड और पूछा, आस्क्ड यानी पूछना भी होता है, आस्क्ड यानी किसी को कुछ काम के लिए बोलना भी आस्क्ड कहा जाता है, ठीक है, तो दोनों अलग जगह यूज होता है। तो यहाँ पे आस्क का मतलब पूछा, द शॉपकीपर, शॉपकीपर से पूछा, for his price, for his price यानी उसके दाम, उसके दाम को पूछा। The shopkeeper told him the price, और शॉपकीपर ने क्या किया, टोल्ड यानी कहा, देखिए टेल यानी कहना, टोल्ड यानी कहा, सेकंड फॉर्म बार बार आपको समझ आ रहा होगा। शॉपकीपर यानी दुकानदार, शॉपकीपर शॉप रखने वाला, कीप यानी रखना, कीपर यानी रखने वाला, शॉप यानी दुकान, दुकान रखने वाला, तो दुकान रखने वाला कौन हुआ, दुकानदार, तो ऐसे मीनिंग होता है। टोल्ड हिम उसने कहा, द प्राइस ऑफ वन रुपीज, और उसने क्या कहा कि इसका प्राइस क्या है, एक रुपए है, उसका प्राइस क्या है, एक रुपए है। अब एक रुपए तो उसके पास था। इनोसेंट हामिद, इनोसेंट यानी होता है मासूम Hamid, was very disappointed, was यानी था, वेरी डिसअपॉइंटेड या वेरी डिसअपॉइंटेड मतलब बहुत ज्यादा निराश, डिसअपॉइंटमेंट मतलब सॉरी डिसअपॉइंटेड यानी होता है निराश हो जाना, बहुत ज्यादा निराश हो गया क्योंकि एक ही रुपए था और चिमटा का रुपए भी मतलब एक ही रुपए था। Because he had only one rupees, क्योंकि, बिकॉज यानी क्योंकि, ही हैड उसके पास था, अब ही हैज यानी आता उसके पास है, लेकिन ही हैड यानी उसके पास था, ओनली वन रुपीज केवल एक रुपए। And he was wishing that, और वह सोच रहा था, विशिंग यानी होता है कि वह चाह रहा था, क्या चाह रहा था, दैट कि, ही टू कुड ईट कि वह भी, टू यानी भी, कुड ईट, कुड यानी सकता, ईट कि वह भी खा सकता, लाइक अदर चिल्ड्रन, लाइक यानी जैसे, लाइक यानी पसंद करना भी होता है, लाइक यानी जैसे भी होता है, लाइक अदर चिल्ड्रन जैसे दूसरे बच्चे, यानी दूसरे बच्चों के जैसे वो भी क्या करना चाहता था, खाए पिए मैं भी खाता पीता। ड्रिंक यानी वही खाता पीता, एंड टेक टॉयस और क्या करता, टेक यानी लेता, टॉयस और जो खिलौने को मैं भी खरीद पाता। But he took a tong, लेकिन उसने क्या किया, टुक यानी लिया, अ टोंग एक टोंग लिया, एक चिमटा लिया, फॉर हिज ग्रैंड मदर अपनी दादी माँ के लिए एक उसने चिमटा ले लिया। सोचिए सब बच्चे क्या लेते हैं, खिलौने लेते हैं एक रुपए का, कुछ खाते पीते, लेकिन देखिए हामिद का मन को देखिए, अपने दादी के लिए उसने एक चिमटा ले लिया। I also wanted to buy because, I also wanted to buy, मैं भी इसे खरीदना चाहता था, क्योंकि Hamid eyes were coming to the face, क्योंकि हामिद के, हामिद के आंख में किसका फेस आ रहा था, कमिंग द फेस यानी आ रहा था, फेस यानी चेहरा, ऑफ हिज ग्रैंड मदर यानी हामिद के आंखों के सामने उसकी दादी माँ का चेहरा आ रहा था बार बार। क्यों आ रहा था देखिए, who baked break bread, who baked जो बनाती थी, बेक्ड यानी होता है, बेक्ड यानी वैसे तो होता है जैसे हम बोलते हैं ना सेकना, सेकती थी, बेक्ड यानी सेकना, जैसे आप ब्रेड को, सॉरी ब्रेड को सेकते हैं तो टोस्ट बनता है तो बेकिंग बोलते हैं, तो वही होता है बेक्ड यानी सेकता। क्या सेकती थी, ब्रेड, ब्रेड यानी यहाँ पे रोटी, रोटी वो सेकती थी on the floor, on the floor यानी होता है ऑन द फ्लोर, तो ये, ये जो फ्लोर है इसका मतलब आटा होगा, यानी क्या करती थी, आटे की जो रोटी वो क्या करती थी, सेकती थी। हुज फिंगर वुड बर्न, तो क्या होती थी, जिनकी, हुज यानी उनकी, फिंगर्स उंगलियां, वुड बर्न यानी जल जाती थी, एवरी डे यानी रोज, तो राजी उसकी दादी की उंगलियां क्या होती थी, रोज जल जाती थी। Due to the lack of tongs, due to the यानी कारण, ड्यू टू द यानी किसके कारण, द लेक, लेक यानी होता है कमी, ऑफ टोंग्स यानी वो जो चिमटे की कमी के कारण दादी की उंगली हमेशा क्या हो जाती थी, जल जाती थी। ठीक है, उसके बाद देखिए क्या हुआ, so Hamid bought the tong, तो हामिद खरीदा, देखिए बाय यानी खरीदना होता है, बॉट यानी खरीदा, बाय का सेकंड फॉर्म, हामिद बॉट, हामिद ने खरीदा, द टोंग्स चिमटे को, फॉर हिज ग्रैंड मदर, फॉर यानी के लिए, हिज ग्रैंड मदर अपनी दादी माँ के लिए, and saved her fingers from burning, और सेव्ड यानी बचाने, क्या क्या करने के लिए खरीदा, बचाने के लिए, हर फिंगर्स यानी उनकी उंगलियां, फ्रॉम बर्निंग यानी जलने से बचाने के लिए, अपनी दादी की, की उंगलियां जलने से बचाने के लिए चिमटा खरीद ली। वांटेड यानी चाहता था कि उनकी उंगली बच जाए जलने से। But for this Hamid will have to give up his happiness, but for this लेकिन इसके लिए हामिद ने क्या किया, Hamid will have to give up यानी हामिद को क्या करना पड़ा, खुशियों का त्याग करना पड़ा, गिव अप यानी त्याग करना, हिज हैप्पीनेस अपने खुशियों का त्याग करने पड़ा, करना पड़ा।
On one side Hamid had, लेकिन एक तरफ, वन साइड यानी एक तरफ हामिद को खुशियों का त्याग करना पड़ा, लेकिन एक तरफ क्या था, हामिद हैड हिज हैप्पीनेस, हामिद को क्या थी, बहुत ज्यादा खुशी थी। And on the other side, और दूसरे तरफ वो क्या था, दुखी था। यानी एक तरफ ये दुखी था कि उससे अपनी खुशियों का त्याग करना पड़ा, लेकिन एक तरफ ये खुश था कि चलो दादी के लिए मैं क्या कर पा रहा हूँ, कुछ ना कुछ तो कर पा रहा हूँ। अब उसके बाद देखिए फाइनली, अब यहां तक other side by staying at his grandmother's burning finger, हाँ वही अपनी दादी माँ की उंगलियां जो जलती थी उसे बचाने के लिए जो खरीदा था, इसलिए एक साइड वो दुखी खुश था और एक साइड वो कुछ खरीद नहीं पाया इसलिए दुखी था। फाइनली अंततः यानी अंत में the young Hamid showing bravery, और जो हामिद ने वीरता दिखाते हुए क्या किया, बॉट द टोंग, खरीदा चिमटा को, फ्रॉम द शॉपकीपर, दुकानदार से, and proudly kept it on his shoulder, और प्राउडली यानी होता है गर्व से, केप्ट अप यानी रखा, ऑन हिज शोल्डर, ऑन यानी पर, हिज शोल्डर यानी अपने कंधे पर रखा, and roamed around the entire fair, और रोम्ड यानी होता है टहलना, घूमना, शान से अपने कंधे पर रखकर, अराउंड यानी चारों तरफ, द इंटायर फेयर यानी पूरे मेले के चारों तरफ वो क्या करने लगा, अपने कंधे पे चिमटे को जैसे बंदूक रखते हैं वैसे रखकर, रोम, रोम यानी होता है टहलना, घूमना, वह क्या करने लगा, शान से घूमने लगा। It was late in the evening, और अब क्या हो रहा था, शाम हो चली थी। ऑल द पीपल गैदर्ड, सभी लोग क्या हो गए थे, गैदर्ड यानी होता है इकट्ठा हो गए थे, ऑन द प्लेस यानी एक जगह, एंड स्टार्टेड रिटर्निंग, और स्टार्टेड यानी शुरू हो गया था, रिटर्निंग यानी वापस, रिटर्निंग बैक यानी वापस जाना, रिटर्निंग बैक यानी वापस जाने के लिए, टू द विलेज यानी गांव वापस जाने के लिए सभी लोग इकट्ठा हो गए थे एक जगह। All of Hamid friends, all of Hamid यानी हामिद के, ऑल ऑफ फ्रेंड्स यानी सभी हामिद के दोस्त क्या हुए थे, were making fun of Hamid, were making fun यानी थे, क्या थे, मेकिंग फन यानी बना रहे थे, फन यानी होता है मजाक। हामिद के सभी मित्र हामिद का मजाक उड़ा रहे थे, मजाक बना रहे थे कि उसने चिमटा क्यों लिया। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है Hamid was he to Hamid for what if someone showed him the lion. देखिए Hamid friend were making fun of Hamid for what he took, यानी उसने क्या ले लिया, सब हंस रहे थे। इफ समवन शो, यदि कोई उसे क्या दिखाता था, the lion of the soil, lion of the soil मतलब होता है वो क्या दिखाना चाहता था, मिट्टी का शेर, सॉइल यानी होता है मिट्टी, मिट्टी का शेर दिखाता है कोई कि देखो मैंने तो मिट्टी का शेर खरीदा इतने पैसे में, तुमने तो चिमटा लिया है। हामिद वुड टेल हिम, हामिद ने उससे कहा, दैट की, दैट यानी वह भी होता है, दैट यानी की भी होता है। हामिद ने उससे कहा कि this lion of your soil, this lion यह शेर, ऑफ योर सॉइल तुम्हारे इस मिट्टी का शेर, विल बी ब्रोकन टूट जाएगा, इन टू डेज यानी दो दिन में तुम्हारा मिट्टी का शेर टूट जाएगा। But my tongs will be useful, लेकिन मेरी चिमटी यूजफुल रहेगा, बी यूजफुल यानी हमेशा उपयोगी रहेगा, यूजफुल यानी उपयोगी होना है। To fight the real lion to, fight the real lion too यानी असली शेर से लड़ने के लिए भी काम आएगा मेरे चिमटा। मान लीजिए सही का शेर भी आ जाता तो मैं चिमटा से कम से कम शेर का आंख वाँख जो भी करके तो मैं तो शेर से लड़ सकता हूँ इस चिमटे से, तुम्हारा तो मिट्टी का चिम जो हाँ वो है शेर है, कोई काम आने वाला नहीं है। और वो अपनी तारीफ करने लगा चिमटा का। फिर जस्ट लाइक जोकिंग यानी कि मजाक के तौर पर, जस्ट लाइक जोकिंग यानी होता है कि बस वो क्या हंसी मजाक करते करते ऑल द चिल्ड्रन रिटर्न्स। अब इसमें बहुत सारी और भी कहानी थी, जब मैं छोटा था तो और किसी के पास वकील रहता है, किसी के पास राजा रहता है, किसी मंत्री रहता है। मैंने जो story देखी थी तो वहाँ पे मिट्टी का रहता है, किसी का वो चीनी मिट्टी बोलते हैं उसका रहता है, किसी का और कुछ चीज़ का रहता है। तो वो क्या हो जाते थे, बार बार टूटते जाते थे। ये मैंने पढ़ा था, लेकिन यहाँ पे जल्दी शॉर्ट में एंडिंग कर दी है, कोई बात नहीं, story आप सभी को पता है। ऑल द चिल्ड्रन रिटर्न, और हंसी मजाक करते हुए सभी बच्चे क्या हो गए, रिटर्न यानी वापस आ गए, to their village, their village यानी अपने गांव, विलेजेस अपने गांव, सभी के अलग अलग गांव रहे होंगे, तो अपने गांव सब वापस आ गए। अब क्या हुआ, एट होम यानी घर में, हामिद ग्रैंड मदर, हामिद की दादी, वॉज अग्रेली, एग्रेली मतलब होता है वो एकदम बेसब्री से, उसे अग्रेली कहते हैं ना, एग्रेली यानी उदा मतलब बहुत ज्यादा बेसब्री से, वेटिंग इंतजार कर रही थी, फॉर हामिद, हामिद का इंतजार, भाई किसी को भी मेले में भेज दोगे ना बच्चे को तो दादी माँ, माँ माँ तो माँ होती है, वो अपने बच्चे के लिए बेसब्री से इंतजार करती है कि सही सलामत वापस आ जाए, इंतजार करती है। एज सुन एज, और जैसे ही, एज सुन एज यानी जैसे ही क्या हुआ, ही केम वह आया, जैसे ही वह आया, ही आज हामिद, उसने हामिद से क्या किया, पूछा, आते ही पूछा, with great gaiety what did my Lal, Lal यानी वही प्यारा बच्चा, ग्रेट गेटी मतलब बहुत ज़्यादा हर्ष उल्लास से, बहुत ज़्यादा प्यार से उसने क्या किया, आ, उससे पूछा कि माई लाल यानी मेरे प्यारे, fair do and what toy did he buy for himself, कि तुमने मेले में क्या किया, डू यानी क्या किया, एंड व्हाट टॉय और कौन सा खिलौना, डिड ही बाय कि उसने खरीदा है फॉर हिमसेल्फ। और वो पूछ रही कि तुमने अपने लिए आ, क्या क्या मतलब वहां पे मेले में किया और तुमने अपने लिए कौन सा खिलौना खरीदा। तो हामिद ने क्या किया, Hamid quickly gave the tong, और हामिद ने जल्दी से, क्विकली यानी जल्दी से, गेव यानी दिया, द टोंग चिमटे को दिया, टू ग्रैंड माँ दादी माँ को दिया, ग्रैंड माँ हैंड, ग्रैंड माँ हैंड, तो यहाँ पे कॉमा लगाना है, दादी माँ के हाथ में दिया।
वाइल चिर्पिंग, चिर्पिंग यानी होता है चहकना, तो चिड़िया के चहकने को यहाँ पे चीपिंग कहा जाता है, चिर्पिंग यानी होता है चहकना। वाइल चिर्पिंग यानी चहकते हुए, यानी बहुत खुशी से चहकते हुए उसने दादी माँ को चिमटा दे दिया। सीइंग द टोंग्स, लेकिन क्या हुआ, सीइंग यानी देखकर, चिमटा को देखते ही the grandmother got agitated and sad. Agitated यानी होता है आग बबूला हो जाना, गुस्से से बहुत ज्यादा गुस्सा होना, और सैड और कहा, what did you bring, what did you bring, तुमने क्या ले आया। दिस फकिंग यानी इस खराब चीज को, इसका मतलब होता है बहुत गंदी चीज, तुमने इस गंदी चीज को क्यों लाया है। यू हैड ओनली वन रुपीज, तुम्हारे पास केवल एक रुपए था, तुम्हारे पास क्या था, केवल एक रुपए था। देन फिर why did you buy the tongs, फिर तुमने वाई यानी क्यों, डिड यू यानी खरीदा, बाय डिड यू बाय, लेकिन तुमने फिर क्यों खरीदा द टोंग्स, तुमने इस चिमटे को क्यों खरीदा। What will you D, what will you do, what यानी क्या, विल यानी गागी गे, यू डू यानी तुम करोगे, तुम क्या करोगे इस चिमटे से, तुम क्या करोगे। You and grandmother throw Hamid's tongs away with anger. तो वही बोल रहे दादी माँ की तुम इससे क्या करोगे, तो दादी माँ ने क्या किया, थ्रो यानी फेंका, हामिद टोंग्स यानी हामिद का जो चिमटा था, अवे विथ एंगर, अवे यानी दूर, आ, गुस्से से उसके चिमटे को क्या कर दिया दादी माँ ने, उसे दूर फेंक दिया। अब फिर क्या हुआ देखिए, इनोसेंट हामिद, अब आपको समझ आ गया इनोसेंट यानी मासूम हामिद ने क्या किया, टुक द टोंग्स, टुक यानी लिया या फिर उठाया, द टोंग्स चिमटे को उठाया, and hugged his grandmother, hugged, hug करना आप सभी को पता है, गले लगाना प्रेम से, तो हग, तो हग्ड यानी गले लगाया, हिज ग्रैंड मदर अपनी दादी माँ को, अगेन यानी फिर से, एंड सेड और फिर से कहा, गले लगाते हुए प्यार से कहा, ग्रैंड मदर दादी माँ, I have brought this for you, मैंने इसे तुम्हारे लिए खरीदा है, मैंने इसे आपके लिए लाया है, नॉट फॉर माई सेल्फ, मेरे लिए नहीं। Now you will never burn your fingers, अब तुम, विल यानी गागीगे, नेवर बर्न कभी नहीं जलाओगी, योर फिंगर्स यानी अब तुम्हारी उंगलियां कभी भी नहीं जलेगी। वाइल बेकिंग ब्रेड्स, वाइल यानी जब तक, बेकिंग ब्रेड्स यानी रोटियां सेकते हुए आपकी उंगलियां अब कभी भी नहीं जलेगी। अपनी दादी माँ से गले मिलता है और बोलता है कि मैंने अपने लिए नहीं लाया दादी माँ, इसे आपके लिए लाया मैंने, क्योंकि आपकी उंगलियां जल जाती थी इसलिए मैंने इसे लाया है। अब आपकी उंगलियां रोटी सेकते हुए कभी भी नहीं जलेगी। हियरिंग द टॉक, हियरिंग यानी सुनकर, द टॉक यानी बातों को सुनकर, ऑफ हिज ग्रैंड ग्रैंडसन अपने पोते के, देखिए ग्रैंड मदर यानी दादी माँ, ग्रैंडसन यानी पोता, अपने पोती की बात को सुनकर the old grandmother's eyes woke up, जो, जो बूढ़ी दादी माँ थी उसकी आइज क्या हो गई, आंखें डबडबा गई। वोकअप यानी आंसू से भर जाना, वोकअप यानी डबडबा गई, भर गई। द ग्रैंड मदर गॉट ओवरवेम, ओवरवेम यानी होता है भाव विभोर हो जाना, बहुत ज़्यादा भावुक हो जाना। उसकी दादी माँ बहुत ज़्यादा भावुक हो गई। By the love of the grandson, by the love of the grandson यानी अपने पोते के प्यार को देखकर। And got Hamid in his heart, और क्या कर लिया, उसे अपने सीने से लगा लिया। हार्ट यानी वैसे तो दिल होता है, लेकिन इसे कलेजा भी बोलते हैं, और अपने सीने से लगाना वहाँ पे हार्ट का यूज होता है। अपने दिल से लगा लिया, अपने कलेजे से लगा लिया, अपने सीने से लगा लिया, इसका मतलब आप निकाल सकते हैं। सन, बेटा, I have not forgotten your old grandmother even in such a big fair. I have not forgotten यानी बेटा इतने बड़े मेले में भी तू अपनी बूढ़ी माँ को नहीं भूला। क्या बूढ़ी माँ को नहीं भूला? In such a big fair यानी बहुत बड़े, सच अ बिग फेयर यानी बहुत बड़े मेले में भी तुमने अपनी दादी माँ का ख्याल रखा, उसके बारे में तुमने नहीं भूला। एंड सेक्रीफाइसिंग, सेक्रीफाइसिंग यानी होता है यानी त्याग कर दिया, सेक्रीफाइस करना यानी त्याग करना। योर हैप्पीनेस यानी अपने खुशी का तुमने त्याग कर दिया। Brought you to buy tongs to keep your old grandmother's finger from burning, यानी कि तुमने क्या किया, एक चिमटा ले आया अपनी दादी माँ की उंगलियों को जलने से बचाने के लिए, अपनी खुशी का त्याग किया, लेकिन मेरे लिए क्या कर लिया तुमने, एक चिमटा लेकर आया है। Seeing the joy of old grandmother, और अपनी दादी माँ की खुशी को देखकर इनोसेंट हामिद, अब फिर आपको पता चलिए इनोसेंट हामिद मतलब बताइए आप लोग, मासूम हामिद ऑल्सो चिप्ड, चिप्ड अभी बताया था, चिप्ड यानी क्या होता है, चहचहाने लगा, हैप्पीली खुशी से चहक उठा, एंड सेड और कहा, that grandmother is very hungry, कि उसने कहा कि ग्रैंडमदर इज वेरी हंग्री, कि दादी माँ बहुत भूखा हूं। Today you bake with me, today you bake me, sorry, today you bake me with this tongs and feed me bread. Today यानी आज आप इस चिमटे से मेरे लिए क्या करो, रोटी बनाओ, और क्या करो, फीड मी ब्रेड, और मुझे रोटी खिलाओ। दादी वंस अगेन, दादी एक बार फिर, took Hamid from his chest, दादी माँ ने फिर से एक बार हामिद को अपने सीने से लगा लिया, प्यार से अपने सीने में लगा लिया, सीने से लगा लिया। तो ये थी story, देखिए कितनी अच्छी story है। यहाँ पे देखिए हामिद और दादी माँ के बीच की बॉन्डिंग, चाहे तो कुछ भी ले सकता था एक रुपए का, लेकिन उसे ध्यान था अपनी दादी माँ का कि दादी माँ मेरे लिए क्या क्या करती है, उनकी हाथ जलती है, माता पिता नहीं थे, दादी माँ ने उसे बचपन से, मतलब अभी छोटा ही है लेकिन बहुत छोटेपन से उसे क्या किया है, अ, बड़ा किया है, उसकी सब काम करती थी, रोटी बनाती थी। तो हामिद हमेशा देखता था कि दादी माँ की उंगलियां हमेशा जल जाती है, तो उसने ऐसे ऐसे किया और दादी माँ के लिए चिमटा लाया। तो ये story आपको कैसे लगी? story तो आपको जरूर पसंद आई होगी, बहुत ही अच्छी story है। तो story के लिए आप एक लाइक करेंगे, कमेंट तो जरूर करेंगे, और आप सभी को फिर से एक बार ईद की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी का दिन शुभ रहे।